Hi guys, welcome back to my channel. This is Sachin and I am a software engineer. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे insertion at the beginning of circular link list. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एक न्यू नोड को इंसर्ट करेंगे at the beginning of the circular link list, मतलब कि यहाँ पे, ठीक है, इस नोड से पहले, इस वाली नोड से पहले हम एक नोड को इंसर्ट करेंगे और देखेंगे कि कैसे हम इसको अचीव करेंगे। ठीक है, तो बेसिकली जो सिनेरियो है, ठीक है, वो क्या होगा, लेट सपोज कैसे हम इंसर्ट करेंगे एक न्यू नोड को at the beginning of the circular link list. ठीक है, अब जैसे ये हमारे पास एग्जिस्टिंग हमारी circular linked list है, अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो मुझे एक नोड क्रिएट करनी है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक नोड क्रिएट करूँगा। ठीक है, न्यू नोड, एक नोड क्रिएट करूँगा। सबसे पहला जो स्टेप है वो मैं क्या करूँगा, एक नोड मैंने क्रिएट करी, सबसे पहले क्या करो, क्रिएट नोड। ठीक है, क्रिएट नोड। उसके बाद क्या करो, जो दूसरा स्टेप है वो है कि नोड के नेक्स्ट में स्टार्ट डाल दो, स्टार्ट का एड्रेस डाल दो। ठीक है, तो यहाँ पे लिखूँ नोड, जो नोड मैंने क्रिएट करी है, नोड डॉट नेक्स्ट में क्या डाल दो, स्टार्ट डाल दो। ठीक है, अगर नोड के नेक्स्ट में यहाँ पे इसका एड्रेस मान लो हंड्रेड है, ठीक है, इसके नेक्स्ट में यहाँ पे मैंने स्टार्ट डाल दिया, मतलब यहाँ पे मैंने टेन डाल दिया, तो ये नोड इसको पॉइंट करने लग गई। ठीक है, ये नोड इसको पॉइंट करने लग गई। अब उसके बाद तीसरे स्टेप में क्या करो, तीसरे स्टेप में करो हेड में, ठीक है, हेड में क्या डाल दो, न्यू नोड का एड्रेस, न्यू नोड का इसका इसका न्यू नोड का एड्रेस डाल दो। तो हेड में क्या हुआ, न्यू नोड का एड्रेस डाल दिया, मतलब यहाँ पे मैंने हंड्रेड डाल दिया। अगर यहाँ पे हंड्रेड डाला तो ये इस वाली नोड को पॉइंट करने लग गया। ठीक है, तो ये जो मेरा स्टार्ट है वो इस नोड को पॉइंट करने लग गया। ठीक है, अभी के लिए ये टेम्प टूम्प नहीं बनाया था मैंने, चलो इसको ऐसे ही रहने दो अभी के लिए। ठीक है, टेम्प मैंने बनाया नहीं था वैसे। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ हमें और करनी है, यहाँ पे एक चीज़ क्या करनी है कि जो हमारी लास्ट नोड है उसका नेक्स्ट भी हमें पॉइंट करना है, क्योंकि उसके नेक्स्ट उसका नेक्स्ट भी हमें अपडेट करना है। उसके नेक्स्ट में हमें अब जो हमने फर्स्ट पोजीशन पे जो नोड क्रिएट करी है उसका एड्रेस यहाँ पे डालना है, मतलब यहाँ पे मुझे हंड्रेड डालना है। ठीक है, ताकि ये वाली मेरी जो लास्ट नोड है वो इसको पॉइंट कर ले। अब जो चौथा स्टेप है, ठीक है, जो मेरा चौथा स्टेप है वो क्या है, वो थोड़ा मुझे ऊपर करने दो।
ठीक है, तो मेरा जो फोर्थ स्टेप है वो क्या है कि लास्ट नोड के, ठीक है, लास्ट नोड के नेक्स्ट में जो मेरी न्यू नोड मैंने क्रिएट करी है इसका एड्रेस डालो, मतलब इसमें इसमें भी मुझे नोड डालना है ताकि ये इसमें मैं हंड्रेड डाल दूं और ये इस और ये भी इस नोड को पॉइंट करे, तभी हमारा सर्कल कंप्लीट हुआ ना। ये देखो तभी सर्कल कंप्लीट होगा हमारा। ठीक है, तो ये चीज़ें हमें करनी है। तो चलिए इसको हम देखते हैं, इसकी इसको प्रोग्राम बनाते हैं इसका सबसे पहले तो। तो यहाँ पे मैं एक फंक्शन क्रिएट करूँगा, मैं पिछले वाला प्रोग्राम ही यहाँ पे कर रहा हूँ। ठीक है, कंटिन्यू। यहाँ पे मैं सिंपल क्या करूँगा, एक नया फंक्शन बनाऊंगा। यहाँ पे लिखूंगा इंसर्ट इंसर्ट एट बिगिनिंग। ठीक है, और इसमें मैं क्या करूँगा, सेल्फ और हेड पास कर दूंगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो मुझे क्या करना है, सबसे मुझे नोड क्रिएट करनी है। तो यहाँ पे लिखूंगा new underscore node is equal to node class का यहाँ पे मैं ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लूँगा, इसमें मैं डेटा असाइन कर दूंगा लेट्स से हंड्रेड। ठीक है, अब मेरी नोड क्रिएट हो गई। ठीक है, मेरी नोड क्रिएट हो। अब मैं क्या करूँगा, नोड के नेक्स्ट में क्या डाल दो, स्टार्ट डाल दो। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा new underscore node dot next में क्या डाल दो, स्टार्ट मतलब हेड डाल दो। ठीक है, तो यहाँ पे लिखूंगा सेल्फ डॉट हेड। ठीक है, उसके बाद मेरा क्या स्टेप था, उसके बाद था head is equal to node. Head में अब क्या डाल दो, हेड में नोड का एड्रेस डाल दो, न्यू नोड का। ठीक है, तो यहाँ पे लिखूंगा self dot head is equals to new node. ठीक है, न्यू नोड। अब इतना मेरा काम हो गया। अब मुझे क्या करना है, लास्ट नोड के नेक्स्ट में, ठीक है, मतलब लास्ट नोड जो है उसके नेक्स्ट में मुझे न्यू नोड का एड्रेस डालना है, यही करना है ना। तो लास्ट नोड तक जाने के लिए सबसे पहले तो मैं क्या करूंगा, एक टेम्प नेम का वेरिएबल बना लूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने टेम्प नेम का variable temp is equal to self dot head. ठीक है, अब मुझे कब तक ट्रेवर्स करना है, अब अब सोचो, अब मुझे कब तक ट्रेवर्स करना है। बट यहाँ पे एक मैंने गड़बड़ कर दी। गड़बड़ मैंने क्या कर दी कि यहाँ पे मैंने इसको अपडेट कर दिया। हेड में मैंने क्या डाल दिया, हेड में मैंने न्यू हेड में मैंने हंड्रेड डाल दिया। ठीक है, हेड में मैंने हंड्रेड डाल दिया और इसमें अभी के लिए मैंने इसको अपडेट किया नहीं है, तो इसमें क्या है, इसमें टेन है। ठीक है, इसमें क्या है, इसमें टेन है।
इसमें टेन है, तो यहाँ पे मैं कंपेयर नहीं कर पाऊँगा कि मेरी लास्ट नोड कौन सी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कंपेयर नहीं कर पाऊँगा कि मेरी लास्ट नोड कौन सी है। इसका हम एक चीज़ कर सकते हैं, यहाँ पे हम एक चीज़ कर सकते हैं कि यहाँ पे हम एक और वेरिएबल बना लें जिसमें हम आ, पहले ही हेड की वैल्यू को स्टोर करवा लें हेड को अपडेट करने से पहले, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे टेम्प में हेड डाल टेम्प में मैंने हेड डाला, ठीक है, और यहाँ पे मैंने हेड को अपडेट किया, यहाँ पे मैंने हेड को अपडेट किया। हम एक काम और कर सकते हैं, यहाँ पे मैं एक टेम्प नेम और एक और वेरिएबल बना, बना लूँगा, लेट से previous value of head, ठीक है, प्रीवियस वैल्यू हेड की previous value is equal to, इसमें मैं पहले ही डाल दूंगा सेल्फ डॉट हेड, ठीक है। अब इसमें भी क्या आ गया, देखो टेम्प में मैंने क्या डाला, हेड। टेम्प पहले किसको पॉइंट कर रहा था, हेड पहले किसको पॉइंट कर रहा था, इसको टेन को, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे टेम्प में भी टेन है और प्रीवियस वैल्यू ऑफ हेड में इसमें भी मैंने ये टेन डाल दिया, ठीक है। अब न्यू नोड एड्रेस क्रिएट हुई, इसका मान लो एड्रेस हंड्रेड है न्यू नोड का, न्यू नोड का एड्रेस हंड्रेड है। अब मैंने न्यू नोड के नेक्स्ट में क्या डाल दिया, सेल्फ डॉट हेड, मतलब न्यू नोड के नेक्स्ट में मैंने हेड का हेड डाल दिया, ठीक है। मतलब यहाँ पे यहाँ पे मैंने टेन डाल दिया, तो ये वाली जो मेरी न्यू नोड है ये इसको पॉइंट करने लग गई, इसको पॉइंट करने लग गई। उसके बाद यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने सेल्फ डॉट हेड में, अब मैंने सेल्फ डॉट हेड में क्या डाल दिया, न्यू नोड का एड्रेस डाल दिया, ठीक है, न्यू नोड का एड्रेस डाल दिया। या फिर हम आ, एक चलो ऐसे करते हैं पहले, ठीक है, ऐसे करते हैं पहले। अब अब मैंने हेड में क्या किया, न्यू नोड का एड्रेस डाल दिया, तो मेरा हेड जो है वो इसको पॉइंट करने लग गया, ठीक है। अब क्या है, अब मेरे पास यहाँ पे एक और मैंने जो न्यू पॉइंटर क्रिएट किया है वो भी मुझे यहाँ पे करना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसको वो इसको इसको कट करो। यहाँ पे मैंने एक और जो ये बनाया है, ठीक है, प्रीवियस वैल्यू, इसको यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं प्रीवियस वैल्यू करके कुछ भी। इसमें मैंने क्या डाला था, इसमें हेड डाला था, तो इसमें भी टेन था, तो मैं इन दोनों को कंपेयर कर सकता हूँ, ठीक है। आ, तो अभी के लिए हम यहाँ पे, अभी के लिए हमारा यहाँ पे जो काम किया है मैं वो रिफ्लेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मतलब जो जो मैंने यहाँ पे कोड किया है उसका यहाँ पे मैं सिनेरियो यहाँ पे बना रहा हूँ कि अभी के लिए मैंने किया क्या है। तो अभी के लिए क्या किया है हमने, यहाँ पे हमने इसको तो अपडेट किया नहीं है अभी, ठीक है, इसको तो अपडेट किया नहीं है, मतलब इसमें अभी के लिए क्या है, इसमें अभी के लिए टेन ही है, इसमें अभी के लिए क्या है, इसमें अभी के लिए टेन ही है, ठीक है। और ये अभी इसको ही पॉइंट कर रहा है, अभी ये इसको ही पॉइंट कर रहा है, ठीक है। अभी अगर देखो हमने सिंपल हमने क्या किया है, इसको अभी एक तो मैंने टेम्प, एक तो मैंने टेम्प में हेड डाल दिया, ठीक है। यहाँ पे टेम्प में मैंने क्या डाला, हेड डाला, ठीक है, क्योंकि हेड में पहले टेन था तो यहाँ पे टेम्प में टेन आ गया। उसके बाद मैंने क्या किया, प्रीवियस वैल्यू ऑफ हेड एक पॉइंट क्रिएट किया, इसमें भी मैंने हेड डाल दिया, मतलब ये वाला, ठीक है, इसमें भी मैंने हेड डाल दिया, इसमें भी मैंने टेन डाल दिया। उसके बाद फिर मैंने क्या किया, एक न्यू नोड क्रिएट करी, ठीक है, जिसके डेटा में मैंने हंड्रेड डाला, जिसके डेटा में मैंने हंड्रेड डाला है, इसके डेटा में, ठीक है, तो इसके डेटा में मैंने यहाँ पे हंड्रेड डाला, इसका एड्रेस मान लो टेन थाउजेंड है, ठीक है, इसका एड्रेस मान लो टेन थाउजेंड है। उसके बाद फिर मैंने क्या किया, एक इस नोड के नेक्स्ट में मैंने हेड डाल दिया, ठीक है, इस नोड के नेक्स्ट में मैंने हेड डाल दिया, क्योंकि पहले हेड में टेन था तो इसमें टेन चला गया, तो ये इस वाली फर्स्ट फर्स्ट वाली नोड को पॉइंट करने लग गई, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने क्या किया, सेल्फ डॉट हेड में मैंने न्यू नोड का एड्रेस डाल दिया, सेल्फ डॉट हेड में मैंने अब न्यू नोड का एड्रेस क्या है, थाउजेंड है, तो यहाँ पे यहाँ पे थाउजेंड है अभी, ठीक है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे थाउजेंड है, यार एक तो इसमें क्या है, इसमें थाउजेंड है, ठीक है। तो ये सीन अभी के लिए हमारा बना। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, मुझे यहाँ पे क्या करना है, मुझे अब इस नोड तक पहुंचना है, ठीक है, अब मुझे इस नोड तक पहुंचना है। अब मैं इस नोड को, मैं टेम्प को तब तक बढ़ाऊंगा, टेम्प में क्या है, टेन है, मैं टेम्प को तब तक बढ़ाऊंगा जब तक मेरे टेम्प का जो नेक्स्ट है वो इसके इक्वल नहीं हो जाता, ठीक है, जब तक मेरे टेम्प का जो नेक्स्ट है वो प्रीवियस वैल्यू के इक्वल नहीं हो जाता। प्रीवियस वैल्यू में क्या है, टेन है, टेन अभी मेरा टेम्प जैसे इसको पॉइंट कर रहा है, टेम्प में टेन था तो टेम्प इसको पॉइंट कर रहा है, तो टेम्प डॉट नेक्स्ट, तो यहाँ पे लिखूंगा if temp dot next while temp dot next not equal to previous value, ठीक है, टेम्प डॉट नेक्स्ट में क्या है, ट्वेंटी है, तो ये इसके इक्वल नहीं है, अगर नहीं है तो क्या करो, टेम्प को आगे बढ़ा दो, तो मैं यहाँ पे मैं टेम्प को आगे बढ़ा दूंगा, ठीक है। अब मैं आपको बता रहा हूँ मैं क्या कंडीशन लिखूंगा इस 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 वाले स्टेप को, इस वाले स्टेप को करने के लिए। यहाँ पे मैं लिखूंगा वाइल, यहाँ पे लिखूंगा while temp dot next not equal to, ठीक है, ये मतलब प्रीवियस हेड वैल्यू, तब तक क्या करो, टेम्प को आगे बढ़ाओ, तब तक क्या करो, टेम्प को आगे बढ़ाओ, ठीक है। तो यहाँ पे ये चेक करेगा टेम्प में क्या है, टेन है, temp dot next not equal to previous value, हाँ नहीं है क्योंकि टेम्प के नेक्स्ट में ट्वेंटी है, इसमें टेन है, इक्वल नहीं है, तो इसको आगे बढ़ाएगा ये, ठीक है ना। तो इसको ये आगे बढ़ाएगा, आगे बढ़ाएगा तो टेम्प में टेन ना होके, ठीक है, टेम्प में टेन ना होके टेम्प में क्या आ जाएगा, टेम्प में आ जाएगा ट्वेंटी, टेम्प में क्या आ गया, टेम्प में आ गया ट्वेंटी। फिर ये चेक करेगा temp dot next, temp dot next में क्या है, थर्टी है, thirty not equal to previous value of head, ठीक है, तो टेम्प को आगे बढ़ाओ। फिर टेम्प मेरा इसको आगे, आगे वाले थर्टी वाली को पॉइंट करने लग जाएगा, ठीक है, तो टेम्प मेरा अब थर्टी वाली नोड को पॉइंट करने लग गया। ये फिर चेक करेगा temp dot next not equal to previous value, temp के नेक्स्ट में क्या है, फोर्टी है, नॉट इक्वल टू टेन, तो टेम्प को आगे बढ़ाओ, तो ये अगली वैल्यू, अगली वाली, अगली वाली नोड को पॉइंट करने लग गए, लग जाएगा, ठीक है। तो ये ऐसे स्टेप बाय स्टेप ही हमें चलना चाहिए ताकि हमें स्टेप बाय स्टेप सारी फंक्शनैलिटी समझ में आए कि एक्चुअली में यहाँ पे चल के आ रहा है, हर स्टेप में हो के आ रहा है, ठीक है। अब किसको पॉइंट कर रहा है, अब किसको पॉइंट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अब इसको पॉइंट करने लग गया ये। अब फिर इसने चेक किया कि temp dot next, temp dot next, temp जिसको पॉइंट कर रहा है इसका, इसको, इसके नेक्स्ट में क्या है, टेन है। ये चेक करेगा not equal to previous head value, मतलब ये इसमें भी तो टेन ही है, इसमें भी तो टेन ही है, ये तो इक्वल हो गया। अगर ये इक्वल हो गया तो ये कंडीशन क्या हो गई, फॉल्स हो गई, फॉल्स हो गई तो हम यहाँ से लूप से बाहर आ जाएंगे, ठीक है। अब जब मैं लूप से बाहर आ गया तो यहाँ पे मैं क्या चेक करूँगा, लूप से अगर मैं बाहर आ गया तो लूप से अगर मैं बाहर आ गया, ठीक है, तो अब मेरा जो टेम्प है वो लास्ट नोड को पॉइंट कर रहा है, तो यहाँ पे अब मैं डाल दूंगा टेम्प के नेक्स्ट को अपडेट करना है मुझे, temp dot next is equal to जो मेरी न्यू नोड का एड्रेस है उसको यहाँ पे मैं डाल दूंगा, ठीक है। तो ये हमारा देखो लास्ट नोड का जो नेक्स्ट था वो हमने यहाँ पे आके अपडेट कर दिया, तो हमारी जो नोड है वो इंसर्ट हो जाएगी एट दी फर्स्ट पोजीशन। और मेरी जो यहाँ पे लास्ट नोड है अब ये किसको अपॉइंट करेगी, अब ये जो मेरी न्यू नोड इंसर्ट हुई है उसको अपॉइंट करेगी। न्यू नोड का एड्रेस यहाँ पे क्या आ गया, अब थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है, और ये इसको अपॉइंट करने लग जाएगी, ठीक है जी। चलिए अब इसको हम कोड करके देखते हैं। तो ठीक है, ये हो गई। अब यहाँ पे मुझे वाइल लूप लगानी है क्योंकि मुझे लास्ट नोड तक ट्रैवर्स करना है। यहाँ पे कमेंट भी डाल देता हूँ, while loop is for reaching at the last node, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा while, while temp dot next not equal to previous val of head, ठीक है। तब तक क्या करो, टेम्प को आगे बढ़ाओ, temp is equal to temp dot next, ठीक है। जब ये पहुंच गया, ठीक है, जब ये यहाँ पे मैं डाल दूँ at the, uh, at the end of the loop, uh, temp will point to the last node, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करो, टेम्प के, टेम्प के नेक्स्ट में मुझे क्या डालना है, न्यू नोड का एड्रेस। बस हमारी जो नोड है वो फर्स्ट पोजीशन पे, अ, इंसर्ट हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या, यहाँ पे मैंने ट्रेवर्सल डाला, यहाँ पे मैं पहले तो प्रिंट स्टेटमेंट लगा देता हूँ, ठीक है। Link, uh, linked list before insertion, ठीक है। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे एल एल डॉट इस फंक्शन को कॉल करूँ, करूँगा और उसमें मैं L L dot head pass कर दूंगा, ठीक है। और यहाँ पे फिर मैं फिर से इस फंक्शन को फिर से ट्रेवर्सल को यहाँ पे मैं कॉल करूँगा, क्योंकि मुझे बाद में भी तो देखना है कि मेरी जो नोड है वो इंसर्ट हुई है कि नहीं, ठीक है। लिंक लिस्ट यहाँ पे लिखूंगा आफ्टर इंसर्शन, ठीक है। तो चलिए अब इसको रन करके देखते हैं। तो जो मेरी न्यू नोड है इसमें मैंने हंड्रेड डाला, ठीक है, इसमें मैंने हंड्रेड डाला। तो चलिए इसको रन करके देखते हैं अब हम। तो यहाँ पे देखो link list before insertion ten twenty thirty, link list after insertion hundred ten twenty thirty, मतलब मेरी फर्स्ट पोजीशन पे जो नोड है वो इंसर्ट हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पे लेट्स सपोज अगर मैं वन जीरो वन कर देता हूँ या वन जीरो फाइव कर दूँ इसको, तो फिर से मैं अगर रन करूँगा तो यहाँ पे फिर से देखो link list before insertion ten twenty thirty, link list after insertion one zero five ten twenty thirty, ठीक है। तो हमारी जो नोड है वो फर्स्ट पोजीशन पे इंसर्ट हो चुकी है। तो ऐसे हम इंसर्ट करते हैं at the beginning of a circular link list. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ घंटे को बजा देना ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सीखते रहिए और सिखाते रहिए। Thank you for watching.